सेक्टर का यहाँ से जुड़ी एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है जो कि हमारे सहयोगी अनुराग आपके लिए सबसे पहले लेकर आते हैं। एक नवंबर से हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी लेने के लिए अब KYC जरूरी हो जाएगी। NSDL और CDSL जैसी कंपनियों के जरिए KYC की प्रक्रिया पूरी की जा सकती है। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं अनुराग शाह। अनुराग, बताइए।
एक नवंबर से नॉन लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर के अंदर एक बड़ा बदलाव होने जा रहा है, जहां पर इंश्योरेंस पॉलिसी लेने के लिए KYC करना जरूरी होगा, यानी हेल्थ इंश्योरेंस, मोटर इंश्योरेंस के लिए KYC के नियम जरूरी होंगे, लागू होंगे एक नवंबर से। कंपनियों के द्वारा इसमें कुछ राहत मांगी गई, लेकिन हमारे सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक आईआरडीए है जो ये नियम एक नवंबर से लागू करने जा रहा है और अब कंपनियां भी जो है इसकी पूरी जोर से तैयारी कर रही है। आईआरडीए से अधिकृत जो चार कंपनियां हैं जिनके जरिए KYC जो है वो की जाएगी, वो है CDSL, NSDL, कावी और केम्स। ये चार अधिकृत कंपनियां हैं। तो बैकएंड पर जो है कंपनियों को अपना जो सिस्टम है वो इन कंपनियों के साथ लिंक करना होगा। जो भी पॉलिसी होल्डर ग्राहक के द्वारा जानकारी दी जाएगी उस इन कंपनियों के जरिए वो वेरीफाई होगी और KYC की जो प्रक्रिया पूरी होगी। हर साल जो करोड़ों इंश्योरेंस पॉलिसी है जो नॉन लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर से जुड़ी हुई है, उनकी KYC इन चार कंपनियों के जरिए होगी और इसका जो खर्चा है वो इंश्योरेंस कंपनियों के द्वारा ही उठाया जाएगा। तो आने वाले दिनों में जो है वो फायदा ये होगा कि एक तो कंपनियों के पास पूरा डेटाबेस तैयार होगा, क्योंकि अभी भी जो है कई सारे जो इंश्योरेंस एजेंट होते हैं वो अपने पॉलिसी होल्डर का नंबर नहीं देके अपना नंबर जो है पॉलिसी में देते हैं। लेकिन भविष्य में जो है इंश्योरेंस एजेंट के लिए भी जरूरी होगा कि अपने पॉलिसी होल्डर की तमाम सही डिटेल जो है वो इंश्योरेंस कंपनी को मुहैया कराए। इसके अलावा जो फ्रॉड्स होते हैं, फ्रॉड्स पे भी लगाम लगाई जा सकेगी, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनियों के पास तमाम जो है वो सही जानकारियां पॉलिसी होल्डर से जुड़ी होगी। तो एक नवंबर से ये नए नियम लागू होने जा रहे हैं और इसमें किसी भी तरह की रियायत जो है नहीं दी जाएगी।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अनुराग ये जानकारी देने के लिए। तो एक नवंबर से हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी लेने के लिए अब KYC ज़रूरी होगी और ये जो KYC है ये एनडी, NSDL और CDSL जैसी कंपनियों के ज़रिए की जाएगी। तो CDSL के लिए एक यहाँ पर देख सकते हैं हम कि एक बड़ा डेवलपमेंट होता हुआ नजर आ रहा है। रुचित, CDSL को क्या आप ट्रैक करते हैं? वैसे तो ज़्यादा वॉल्यूम्स नहीं है इस शेयर में, लेकिन हम देख रहे हैं कि अगर पिछले एक साल का अगर रिटर्न देखें तो ज़्यादा कुछ यहाँ पर फ़ायदा नहीं लगा है, इस स्टॉक में ज़्यादा कुछ तेज़ी नहीं आई है, काफ़ी रेंज में कारोबार कर रहा है। तो जिनके पास है ऑलरेडी ये स्टॉक, उन्हें क्या करना चाहिए?
ये एक शॉर्ट टर्म कंसोलिडेशन है, लेकिन आप थोड़े लंबे समय के चार्ट देखेंगे पिछले दो तीन साल के तो जो कोविड के लोज के बाद में जो ये स्टॉक में अपमूव आया था, हमने बहुत ही बेहतरीन रिटर्न स्टॉक में लगभग ढाई सौ, तीन सौ से लेके सोलह सौ तक का अपमूव वन साइडेड देखा था। तो यूजुअली जब इतने बड़े अपमूव आते हैं तो एक कंसोलिडेशन फ़ेज़ काफी इंपॉर्टेंट रहता है। तो और ये यही कंसोलिडेशन अब ये स्टॉक पिछले कुछ महीनों से दिखा रहा है। तो आई थिंक ये जस्ट एक टाइम वाइज करेक्शन है। अगर लंबी अवधि का नजरिया रख सकते हैं तो सर्टनली यहाँ पे स्टॉक को होल्ड करना चाहिए। इवन रिसेंटली आप देखेंगे ये कंसोलिडेशन में भी जब भी प्राइस अपमूव आ रहे तो अच्छे वॉल्यूम्स हो रहे हैं, लेकिन गिरावट के पे कोई बड़े वॉल्यूम्स के साथ में सेलिंग नहीं हो रही है। तो आई थिंक ये सब साइंस पॉजिटिव है, बट ये शॉर्ट टर्म में स्टॉक शायद ये कंसोलिडेशन कंटिन्यू करेगा, तो थोड़ा आपको मीडियम टू लॉन्ग टर्म का व्यू अगर रखते हैं तो सर्टनली ये स्टॉक को होल्ड करना चाहिए।
रुचित आपको बता रहे हैं CDSL के बारे में। एक शेयर मेरे को राजेश जी आपसे और पता।